Hello everybody, welcome to Mystic World eleven eleven. ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो, हम देखेंगे कि आपके पर्सन आज कैसा फील कर रहे हैं। सो, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ओवरऑल फीलिंग्स देखेंगे आपके पर्सन की। सिक्स कार्ड्स होंगे उनकी ओवरऑल फीलिंग्स के लिए। Six, okay. सो सबसे पहले हमारे पास है चॉइस। सो मे बी आपके पर्सन को कोई डिसीजन लेना है और इसलिए इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन पॉज में है, रुका हुआ है। मे बी उन्होंने रिसेंटली अपने ख्वाब में आपको देखा, ये इंसान मे बी अवेलेबल नहीं है इस प्रेजेंट टाइम में, अनअवेलेबल हैं, आपको टाइम नहीं दे रहे हैं, मे बी बहुत ज़्यादा बिजी हैं, holding back. And then intuition. So ये इंसान कोशिश कर रहे हैं अपनी इंटुइशन को फॉलो करने की, जो उनकी हायर सेल्फ उनसे कह रही है, बट उनके लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है डिसीजन लेना। सो, चॉइस का मतलब ये नहीं है कि आपके अलावा भी कोई इंसान है, it's just कि उन्हें चूज़ करना है अब कि उन्होंने आ, इस कनेक्शन को कहाँ लेकर जाना है, इस कनेक्शन के बारे में क्या उन्होंने फ़ैसला लेना है, ये चॉइस। सो, इस वक्त आप लोगों का कनेक्शन पॉज में है, ये इंसान ख़ुद को रोक रहे हैं इस वक्त कोई भी डिसीजन लेने से, मे बी आपकी तरफ आने से भी ख़ुद को रोक रहे हैं। सो um, बेसिकली ये इंसान इस वक्त कंट्रोल कर रहे हैं ख़ुद को। Let's see क्या है उनकी feelings. Queen of Cups, Three of Cups, Nine of Swords, Five of Wands and bottom of the deck पर है एस ऑफ वॉन्ड्स। सो अगर आप लोगों का इस वक्त राब्ता नहीं हो रहा है, ये इंसान डेफिनेटली आपसे राब्ता करने का भी सोच रहे हैं, आपसे राब्ता इनका हो जाएगा, इस बारे में तो आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सो राइट now ये इंसान बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं, बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन है, एंग्जाइटी है, एंक्शियस एनर्जी है बहुत ज़्यादा, स्लीपलेस नाइट्स। सो उसका रीज़न एक मेन ये भी नज़र आ रहा है, अगर आपके हवाले से हम क्योंकि देख रहे हैं उनकी करंट फीलिंग्स, आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा प्रेशर फील हो रहा है। uh, और ये प्रेशर इसलिए भी फील हो रहा है because आपकी एनर्जी है ये क्वीन ऑफ कप्स की, चाहे आप मेल हो या फीमेल, ये एक बहुत जेनरस लविंग एनर्जी है। ये एनर्जी है हंड्रेड परसेंट की कि आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, आपने बहुत ज़्यादा इस कनेक्शन पर इन्वेस्ट किया है, आप ऑल आउट गए हैं, आप हमेशा ऑल आउट जाते हैं अपने पार्टनर के लिए, जो आपसे हो सकता है आप करते हैं उन्हें खुश रखने के लिए, उन्हें सेटिस्फाई रखने के लिए, उनकी खुशी नंबर वन पर होती है, उनको प्रायोरिटी बनाया है आपने।
सो, इस वजह से भी आपके जो पर्सन हैं वो बहुत ज़्यादा आप कह लें कि प्रेशर फील कर रहे हैं। उन्हें प्रेशर फील होता है आपकी अच्छाई की वजह से, उन्हें प्रेशर फील होता है और वो चाहते हैं कि वो भी आपके लिए कुछ करें। मे बी ये इंसान इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो आपके लिए बहुत कुछ कर सकें या उतना ही कर सकें जितना आप कर रहे हैं, because वो अनअवेलेबल हैं, वो आपके लिए अवेलेबल ही नहीं होते हैं ज़्यादा, और आप हमेशा उनके लिए अवेलेबल हैं, हमेशा उनके लिए आप हाजिर होते हैं। सो ये चीज़ आपके पर्सन को परेशान भी कर रही है, बहुत ज़्यादा प्रेशर फील कर रहे हैं वो इन सारी चीज़ों की वजह से, आपके प्यार की वजह से। समटाइम्स उन्हें गिल्टी भी फील होता है, वो गिल्ट महसूस करते हैं कि वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं और आप उनके लिए इतना कुछ करते हैं। सो इस वजह से ये इंसान अब उनको कोई डिसीजन लेना है, मे बी उनको कुछ बैलेंस लाना है अपनी ज़िंदगी में कि वो आपके लिए भी अवेलेबल हो सकें, आ, वो अपनी ज़िंदगी में बैलेंस लाएं, सारी चीज़ों को मैनेज करके चल सकें। तो ये इंसान बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं, आपके लिए फ़ील करते हैं और आपके लिए एक्साइटमेंट है, आपके लिए पैशन है उनके दिल में, जो कि I feel कि उसको वो एक्सप्लोर करना चाहते हैं। सो ये इंसान हो सकता है कि कहीं पर आपको इनवाइट करेंगे। I feel ये इंसान सोच रहे हैं आपको कहीं पर लेकर जाएंगे साथ, इनविटेशन आपको कहीं पर आने वाला है कॉल के थ्रू। पहले ये कॉल करेंगे, फिर आपको कहीं पर इनवाइट करेंगे, मिलने को कहेंगे um, और आपके साथ एक अच्छा वक्त बिताना चाहते हैं, because ये बहुत ज़्यादा परेशान रहे हैं रिसेंटली। सो उनको ये चीज़ रियलाइज़ हो रही है, प्रेशर वो ये भी फील कर रहे हैं कि काफ़ी वक्त हो गया उन्होंने आपको आपको टाइम नहीं दिया। सो वो अब आपके लिए टाइम निकालना चाहते हैं, मे बी एक पूरा डेडिकेटेड दिन जो आपके लिए हो वो निकालना चाहते हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.